आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel DG for Tech पे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो पे आगे बढ़ें और बेल बटन दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन आइकन जरूर से क्लिक करें। पुराने कस्टमर्स के से भी दोबारा से रिक्वेस्ट है, एक बार और अच्छे से चेक कर लें ऑल बेल आइकन आपने प्रेस किया है कि नहीं। इस वीडियो को पूरा देखें स्टार्ट से लेके एंड तक बिना किसी स्किप और फॉरवर्ड किए हुए। वीडियो के डिटेल्स को चेक करें, यानी कि डिस्क्रिप्शन को, और आई बटन को जरूर से चेक करें। मेरे अदर यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और मुझे सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो करें। अब हम आते हैं अपने वीडियो पे। फर्स्ट ऑफ ऑल, आज जो मैं वीडियो लेके आया हूँ वो है MIUI Port ROM, और ये जो पोर्ट रोम है इसका वर्जन है 12.0.1। ये एक Android 10 के ऊपर बेस्ड रोम है और इसे पोर्ट किया आप देख सकते हैं MIUI रीबॉर्न टीम ने। यहाँ पर मैं आपको डायरेक्ट स्टोरेज दिखा देता हूँ जो कि 6.77 GB कंज्यूम करेगा 3 GB वेरिएंट पे। अब यहाँ पर आप इनका लोगो देख सकते हैं, MIUI ग्लोबल रीबॉर्न टीम का ये लोगो है। यहाँ पर आपको Android 10 साफ साफ दिख रहा है, MI वर्जन दिख रहा है। इस रोम पे सबसे पहला मेरा जो मुझे पसंद नहीं आया वो ये है, आप देखिए 1 नवंबर 2020 का सिक्योरिटी पैच है। यहाँ हम 2022 के छठवें महीने पे हैं, तो इतना पुराना सिक्योरिटी पैच सबसे पहली बात रिजेक्टेड। Android 10 जो Android 12 के जमाने में रिजेक्टेड है, MIUI 13 के जमाने में MIUI 12 रिजेक्टेड। तो ये रोम मेरे नजर पे रिजेक्टेड कैटेगरी पे ज्यादा है, फिर भी मुझे रिव्यू तो करना ही करना है। तो देखिए ऑल स्पेक्स पे हम चलते हैं। यहाँ पर हमें दिख रहा है Redmi Note 4, तीन जीबी रैम, कर्नल को ओवरक्लॉक कर दिया गया है, यानी कि प्रोसेसर को ओवरक्लॉक किया गया है कर्नल की मदद से, जो कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया, क्योंकि प्रोसेसर ओवरक्लॉक करने के कारण इस रोम पे लैग देखने को मिला है। मुझे ये रोम बिल्कुल भी स्मूथ नहीं लगा है। और सिक्योरिटी पैच का मैंने बता दिया है। यहाँ पर MIUI वर्जन आपको दिख रहा है 3.18 अंडरग्राउंड कर्नल यूज किया गया है। अब बात करते हैं फिजिकल बटन तो काम कर रहे हैं, नेविगेशन बटन, ये अच्छी बात है क्योंकि काफी सारे पोर्ट रोम में हमें ये देखने को मिलता है कि फिजिकल ये जो नेविगेशन बटन का लाइट है वो वर्किंग नहीं है। लेफ्ट साइड पे आपको मी वॉल्ट मिलेगा, आप देख लीजिएगा ऐप, और स्वाइप अप करके आप, मैंने ऐप ड्रॉवर वाला रखा है, आप चाहेंगे तो क्लासिक वाला लुक रख सकते हैं जो फ्रंट पे रखना है। ये इसका डिफॉल्ट वॉलपेपर है। इसमें सबसे पहले मैं बग बता देता हूँ, थीम जो है फर्स्ट ऑफ ऑल वो चाइना सर्वर का दिया गया है और ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। खुलेगा जरूर, आप देखिए आप ऐसे खोलेंगे खुलेगा जरूर, लेकिन आप कुछ भी वॉलपेपर को अप्लाई करने की कोशिश करें, थीम अप्लाई करने की कोशिश करें, और यहाँ पर आपको वॉलपेपर, डायनेमिक, रिंगटोन कुछ भी दिया, आप जो भी कुछ करने की कोशिश करेंगे अप्लाई वगैरह, इवन मुझे ये वॉलपेपर बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। मैंने वॉलपेपर चेंज करने की कोशिश किया है तो थीम ऐप क्रैश आउट हो जा रहा है।
तो ये तो बग आपको देखने को मिला है इसमें। अब वॉलपेपर भी अगर हम चेंज ना कर पाए यार तो ऐसा गंदा रोम चलाने का क्या फायदा, हम जिंदगी भर यही वॉलपेपर थोड़ी ना चलाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो प्ले स्टोर इसमें सर्टिफाइड भी है और नॉट सर्टिफाइड भी है, मतलब किसी यूजर को अगर नहीं मिल रहा है सर्टिफाइड तो आप मैजिक मॉड्यूल की मदद से कर लीजिएगा बाईपास करके। फाइल मैनेजर एमआई का दे दिया गया है, सिक्योरिटी एमआई का है, डायलर एमआई का होने के कारण आप कॉल रिकॉर्डिंग का बेनिफिट ले सकते हैं और मैसेज भी एमआई का है। कैमरा जो है वो बेसिक ही ऐप है जो हमारे पुराने एमआई के रोम्स पे आते थे, है ना, एंड्रॉइड 7 8 पे पुराने यूआई इंटरफेस पुराने हार्डवेयर के लिए वही कैमरा है। बस उसमें एक ही चीज इंप्रूवमेंट है, वो ये है कि 4K वीडियो रिकॉर्डिंग को आपको इनेबल करके दिया गया है बस। लेकिन 4K भी करने की जरूरत नहीं क्योंकि ये रोम स्मूथ नहीं है, लैग मारेगा। अब आप देखिए यहाँ पर बेसिक से एम आई ऐप दिए गए हैं। स्वाइप अप करके मैं अगर दिखाऊं तो आप देख लीजिएगा, थीम ऐप क्रैश आउट है। बाकी यहाँ पर है वेदर ऐप नहीं दिया गया है यार एम आई का, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वेदर तो आपको चाहिए ही रहेगा, आप वेदर तो देखेंगे ही देखेंगे। तो एम आई के ऐप में मी वीडियो ऐप को हटा देता तो समझ में आता। देखिए क्रोम ब्राउजर नहीं है वो भी हटा दिया, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। आप जो भी ब्राउजर लोड करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। तो ऐप को ज्यादा रिमूव कर दिया गया है, ये भी मुझे पसंद नहीं आया। और स्मूथनेस नहीं है, थीम ऐप क्रैश हो रहा है, ओवरऑल सिक्योरिटी पैच पुराना है, सब कुछ पुराना पुराना है, उतना कुछ खास मुझे इंटरेस्ट नहीं कर रहा है। डायरेक्ट हम सेटिंग्स पे चलते हैं। यहाँ पर मैंने अबाउट बता दिया है, कास्ट काम करता हुआ मिलेगा आपको। फिर यहाँ पर फिंगरप्रिंट काम नहीं कर रहा है, फेस पासवर्ड काम नहीं कर रहा है, केवल पिन पैटर्न वाला पासवर्ड वाला ही सिक्योरिटी सिस्टम काम कर रहा है, ये भी बेकार लगा मुझे है। साउंड्स वगैरह काम कर रहा है, क्लियर स्पीकर काम कर रहा है। होम स्क्रीन में होम वॉल्ट को अगर ये जो इनका ऐप वॉल्ट होता है इसे आप चेंज करने की कोशिश करेंगे तो वो भी क्रैश करेगा, मतलब इनका लॉन्चर क्रैश कर जाएगा। इसके बाद पासवर्ड सिक्योरिटी मैंने बता दिया, केवल पिन पैटर्न पासवर्ड काम कर रहा है, फिंगरप्रिंट और फेस पासवर्ड का मेनू आपको जरूर दिया गया है, बट वो है हिट और मिस टाइप का है, कभी उसका मन करेगा तो कर जाएगा, कभी नहीं करेगा तो नहीं करेगा, इस टाइप वाला दिया गया है। इससे बाहर चलते हैं। अब ऐप्स वगैरह की बात करें कुछ नहीं है, एडिशनल्स में भी कुछ खास बताने के लायक नहीं है, बेसिक सही जो आपको मेनू दिख रहा है वही है, है ना। और यहाँ इससे बाहर चलते हैं, स्पेशल फीचर्स पे आपका गेम टर्बो वर्क कर रहा है, बट उतना स्मूथनेस आपको नहीं दे पाएगा अगर आप ट्रू गेम लवर है तो। मतलब 24 घंटा एक दिन में अगर होता है, उसमें से 8 घंटा अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको उतना स्मूथनेस नहीं लगेगा। अगर आप कैजुअल गेमर है, हाँ यार लंच ब्रेक हुआ है, जॉब टाइम पे लंच ब्रेक हुआ है, आधा घंटा चलो गेम खेल लेते हैं, उनके लिए ये गेम टर्बो काम कर रहा है, आपको कुछ इस टाइप का फील आएगा। बट जो हैवी बल्कि गेम खेलते हैं ना, तीन जीबी चार जीबी सेटअप फ़ाइल वाले और फुल एकदम फ्रेम ड्रॉप गोली मारने वाला गेम, फर्स्ट पर्सन शूटर वाला, उनको मजा नहीं आएगा। जो बेसिक गेम खेलते हैं उनको ये गेम टर्बो काम करता हुआ लगेगा। अब बात करते हैं, इसमें सेकंड स्पेस बिल्कुल भी वर्किंग नहीं है। आप जैसे ही ऑन करें या ऑफ करें क्रैश आउट हो जाएगा, यानी कि रीस्टार्ट हो जाएगा फोन। तो फालतू चीज है ये। इससे आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर और कुछ नहीं है बताने लायक। देख लीजिए आप, स्क्रॉल भी मैं कर रहा हूँ यार तो बिल्कुल भी स्मूथनेस नहीं है, है ना, बिल्कुल कचरा टाइप का मेरे को ये रोम लगा है। अब मैंने लोड किया है, आप लोगों का मेरे पास कमेंट आया है कि सर इस वर्जन का भी रिव्यू करो, तो मैं कर रहा हूँ। अदरवाइज मुझे मालूम था कि ये रोम बिल्कुल अच्छा नहीं है, मैं रिव्यू नहीं कर रहा था, बट आप लोग रिक्वेस्ट किए हो और मुझे ये रोम लोड करने के बाद जब मैं इसे रिव्यू करने का, वीडियो बनाने का भी मेरा मन नहीं हो रहा था, इतना मुझे लैगनेस लगा है। अब मैं आपसे अगले वीडियो पे मिलूंगा। प्लीज आप मेरे, मेरे हेल्प के लिए मेरे चैनल पे कंटिन्यू रहे, सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा के लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, सब फॉलो करें सोशल प्लेटफॉर्म पे, सभी चैनल सब्सक्राइब कर लें। और अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you, have a nice day.